Welcome to Hussain Engineering channel, स्वागत आपका मेरे चैनल में। आज मैं आपको जानकारी दूंगा वीज़ा कितने टाइप की होती है। पहले बात की जाए वीज़ा की full form, V for visit, I for international, S for से, ए फॉर एडमिशन, ये इसकी फुल फॉर्म है। आइए मैं आपको सबसे पहले जानकारी दूंगा वीज़ा कितने टाइप की होती है और कितने प्रकार की होती है और कहाँ कहाँ से कौन सी अप्लाई की जाती है। चलते हैं आगे नेक्स्ट। बात की जाए वीज़ा कितने टाइप की होती है। वीज़ा सात प्रकार की होती है। Translation visa, tourist visa, number तीन है बिजनेस वीज़ा, नंबर फोर है ऑन अराइवल वीज़ा, नंबर पाँच है स्टूडेंट वीज़ा, नंबर सिक्स है सिक्स है मैरिज वीज़ा, नंबर सेवन है इमिग्रेंट वीज़ा। आइए वीज़ा की बात करी जाए, पहली वीज़ा की बात करते हैं हम ट्रांसलेट वीज़ा। इसके बारे में आपको जानकारी देता हूँ किस प्रकार की होती है। चलते हम बता दूँ आपको। ये वीज़ा घूमने के हिसाब से होती है और केवल बहत्तर घंटे के लिए होती है। इसमें वीज़ा में कंफर्म टिकट देखा जाता है और या कोई विदेश में कोई काम हो अब उसके जाने के लिए होती है। ये और काम में भी काम की जा की जाती है। और चलते हैं हम अगली वीज़ा के बारे में। अगली वीज़ा है हमारी टूरिस्ट वीज़ा। टूरिस्ट वीज़ा के बारे में आपको बताता हूँ नंबर दो पर। ये टूरिस्ट वीज़ा घूमने के हिसाब से होती है। इसका टाइम आपके घूमने के हिसाब से बढ़ा दिया जाता है, जैसे कि एक महीना, दो महीना आप कितना टाइम घूम सकती है, ये इसलिए होती है। सऊदी अरबिया ने दो हज़ार चौ सऊदी अरबिया ने टू टू थाउजेंड फोर में ये वीज़ा देनी स्टार्ट की थी। जैसे मक्का मदीना घूमने के लिए जाना हो, उमरा करने के लिए जाना हो, इस टाइप के लिए होती है। अगली वीज़ा की बात करते हैं हम। अगली वीज़ा है हमारी बिजनेस वीज़ा।
ये वीज़ा हमारी छः से दस दस साल के लिए एक्सेप्ट रहने वाली है और इस वीज़ा में केवल बिजनेस किया जा सकता है या किसी पद पर नौकरी को शामिल किया जा सकता है।
इस वीज़ा में इस वीज़ा में आपको प्रॉपर्टी लेटर दिखाना होता है और बताना होता है कि आप किस विदेश में जा रहे हो या किस विदेश में आप बिजनेस करना चाहते हो, और साथ में आपको ये बताना होता है आप क्या काम करेंगे उस कंट्री जाके।
इस वीज़ा में आपको प्रमोशन।
अपना बिजनेस के लिए आपके पास पैसे है नहीं है और आपको सारा कुछ बताना होता है, अपना रहने ठिकाना कैसे करेंगे, खाने ठिकाना कैसे करेंगे, और इस नो इस बिजनेस में जो है नौकरी को भी शामिल किया किया जा सकता है। चलते हम अगली वीज़ा की ओर। अगली वीज़ा के बारे में बताते हैं हम। इस वीज़ा में आपके पास वीज़ा पहले से होना चाहिए और इसमें बताना होता है इस कंट्री किस कंट्री में जा रहे हो। आप कंट्री इमिग्रेशन टाइम डिपार्टमेंट पहले ही चेक कर लेता है कि आपकी फ़्लाइट होने से पहले इमिग्रेशन डिपार्टमेंट चेक करता है कि आपके पास वीज़ा है नहीं है कि आपको सारा कुछ बताना पड़ता है, कुछ छिपाना नहीं पड़ता है। चलते हम अगली वीज़ा के बारे में आपको बताता हूँ। अगली वीज़ा हमारी स्टूडेंट वीज़ा है। ये हायर हायर की जाती है। तो स्टूडेंट वीज़ा यानी कि बड़े बड़े इंस्टीट्यूट से हायर की जाती है। उसके बाद वीज़ा मिलती है आपको स्टडी करने के लिए। जैसे अमेरिका कनाडा में बच्चा पढ़ने ले जान जाता जाना चाहता है, उसके लिए स्टूडेंट वीज़ा होती है। चलते हैं अगली वीज़ा की ओर। Number six visa.
अगली वीज़ा है नंबर छः में मैरिज वीज़ा। ये मैरिज वीज़ा उसके लिए होती है, जैसा कोई भारतीय नागरिक अमेरिका लड़की से शादी करना चाहता है और वो सहमत हो, वो अमेरिकन लड़की अमेरिका जाके इंडिया एम्बेसी में जाकर परमिशन लेनी पड़ती है। इसमें लड़की की सहमति होनी चाहिए, अमेरिका सरकार की सहमति होनी चाहिए। इसके बाद इनको परमिशन मिल जाती है, मिल जाती है और उनकी शादी हो जाती है। चलते हम अगली वीज़ा के बारे में, नंबर सात। नंबर सात है इमिग्रेंट वीज़ा। इस वीज़ा में जब कोई व्यक्ति दूसरे व्यक्ति दूसरी कंट्री में बसना चाहता है या आप इस बात से पक्के हो कि दूसरा विदेश, दूसरी कंट्री आपको इमिग्रेंट देना चाहता हो, ये सिंगल जनरल के लिए होती है। इसमें आपको इमिग्रेशन भी दिया जा सकता है, आपको रहने के लिए भी दिया जा सकता है, आप वहाँ के नागरिक भी बने, बनाए जा सकते हो। ये वीज़ा इसलिए होती है। अब मैं बताता हूँ वीज़ा रिएक्शन होने के चांसेस किस प्रकार से आपका वीज़ा रिसीव हो सकती है, किस प्रकार से दिक्कत पड़ सकती है। चल मैं बताता हूँ आपको। वीज़ा के लिए कोई एप्लीकेशन में कोई जानकारी गलत दी गई हो या आपका कोई कोर्ट में पेंडिंग केस चल रहा हो जिसके कारण आपकी वीज़ा रिसीव की जा सकती है, ये रिएक्शन कारण हो सकता है। और भी काफ़ी सारे कारण हो सकते हैं, जैसे कि आपकी इमेज अपने देश में ही ख़राब हो, अपने देश से रिश्ते ख़राब हो और आप वीज़ा पाने के लिए पास आपके पास पैसे ना हो, आपने एप्लीकेशन में कोई जानकारी गलत दी हो, जिस देश में जा रहे हो उसमें आपका रहने का कोई ठिकाना ना हो या आपके पास कोई काम धंधा ना हो और आपने वीज़ा को कई बार अप्लाई किया गया हो और इमिग्रेशन टाइम आपने कोई शर्तों का उल्लंघन किया हो जिससे आपकी वीज़ा रिसीव हो सकती है। काफ़ी सारी दिक्कत आ सकती है, आपको काफ़ी सारी परेशानियाँ झेलनी पड़ेंगी। आपके पास ट्रैवलिंग इंश्योरेंस ना हो, बहुत शॉर्ट वीज़ा अप्लाई किया हो, वीज़ा एप्लीकेशन बार बार अप्लाई किया हो, बिना बताए आपने एप्लीकेशन गलत अप्लाई किया हो, जिससे आपको बहुत सारे चांसेस पड़ सकते हैं। और आप जिस देश में जा रहे हो उस देश से आपके संबंध ख़राब हो और अपने देश से भी संबंध ख़राब हो, आपका पासपोर्ट की एक्सपायरी डेट जल्दी ख़त्म होने वाली है या आपको कोई छुआछूत टीबी की बीमारी हो जिससे आपको जाने में दिक्कत हो, आपको काफ़ी कठिनाई का सामना करना पड़ता है और आपके पास जाने के लिए कोई काम धंधा ना हो, बेवजह जा रहे हो, आपके पास कोई ठिकाना ना हो और वीज़ा आपने कई बार अप्लाई किया हो और एम्बेसी के उल्लंघन का पालन ना किया हो जिससे आपकी वीज़ा बार बार अप्लाई करने में दिक्कत आ रही हो, काफ़ी सारी परेशानी का देखनी पड़ती है। और भी चांसेस होते हैं वीज़ा अप्लाई करने के लिए, जैसे कि वीज़ा पाने वाले यात्री के पास कोई पेंडिंग केस चल रहा हो, कोई आमदनी स्रोत ना हो, इससे काफ़ी सारी दिक्कतें बढ़ती है। आपने वीज़ा कई बार अप्लाई गलत किया हो। Thank you for watching. आपको मेरी वीडियो कैसे लगी है आप मुझको कमेंट करके बताइए, ताकि इस वीडियो ताकि मैं आपको अपडेट दे।